साथियो नमस्कार, साथियो आज रुत्तक के अंदर बहुत बुरी तरह लाठी चार्ज किया है कई हमारे किसान भाईयों के सिर्पट गए हैं, कई किसान भाईयों की हडिया टुटी हैं और मालूम हुआ है कि जो लठ मारने वाले थे उन में काफी लोग सिवल के थे कौन थे पता नहीं है, लेकिन अती दुखदाई घटना है कि हमारे लोगों की तरफ से ना तो कोई हमला किया गया है, ना कोई उपदर्व किया गया है और वहाँ पे भारी लाठी चार्ज हमारे लोगों के उपर हुआ है हला कि वो जादा गिनती में नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्हों लाठी चार्ज किया और बहुत बुरी तरह किया तो उसके विरोध में कल पंचैट करनी है कि आगे हमने क्या स्टेंड लेना है, क्या फैसला लेना है सुबह दस बजे मकडॉली टोल पर, रुटक में मकडॉली टोल पर पंचैट रखी गई है सुबह दस बजे, मेरी आप सभी से बेनती है कि सुबह दस बजे मकडॉली टोल पर हमारे भाई पहुंचे और वहाँ पे हम फैसला देंगे कि आगे हमने क्या रहन निती अपना नहीं है सभी का धन्यवाद जाए साथियो नमस्कार साथियो आज रुत तक के अंदर बहुत बुरी तरह लाठी चार्ज किया है कई हमारे किसान भाईयों के सिर पट गए है कई किसान भाईयों की हडिया टुटी है और मालूम हुआ है कि जो लट मारने वाले थे उन में काफी लोग सिवल के थे कौन थे पता नहीं है लेकिन अती दुखदाई घटना है कि हमारे लोगों की तरफ से ना तो कोई हमला किया गया है ना कोई उपदर्व किया गया है और वहाँ पे भारी लाठी चार्ज हमारे लोगों के उपर हुआ है हला कि वो ज़्यादा गिनती में नहीं थे लेकिन फिर भी उन्हों लाठी चार्ज किया और बहुत बुरी तरह किया तो उसके विरोध में कल पंचैट करनी है कि आगे हमने क्या स्टेंड लेना है क्या फैसला लेना है सुबह दस बजे मकडॉली टोल पर रोत्तक में मकडॉली टोल पर पंचैट रखी गई है सुबह दस बजे मेरी आप सभी से बेंती है कि सुबह दस बजे मेकडाली टोल पर हमारे भाई पहुंचें और वहां पर हम भैसरा देंगे कि आगे हमने क्या रहने की अपना नहीं है सभी का धन्यवाद जैए